हेलो फ्रेंड्स, मैं priyanka Arya आप सबका आपके अपने चैनल let's start study बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए CTET एग्जाम के लिए CDP के शॉर्ट रिवीजन सीरीज लेके आऊँ। जैसे कि आप सबको पता है कि सबसे पहले मैंने आपको CDP के सारे टॉपिक वाइज पढ़ाए थे। उस टॉपिक वाइज जो मैंने सीरीज चलाई थी उसमें मैंने आपको हर टॉपिक के हर पॉइंट को बहुत ही डिटेल से समझाया था। उसके बाद मैंने आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चन सीरीज दी। अब इसके बाद आपको क्या करूँ, CDP के शॉर्ट रिवीजन सीरीज। ये शॉर्ट रिवीजन सीरीज आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी, क्योंकि इसमें हम हर पॉइंट टॉपिक के क्या करें सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के लेवल को ध्यान में रख के बनाए गए हैं। जिस तरह से CTET एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन्हीं सब टॉपिक के आधार पर बनाए गए। तो अगर आपने इससे पहले की वीडियो को नहीं देखा तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से जाकर उन सारे वीडियो को देख लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे क्या होगा कि हमारे चैनल पे आने वाली सारे वीडियो की आपको रेगुलर वे पे नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, जिससे आपकी कोई भी क्लास मिस नहीं होगी। तो चलिए आज आपका जो CDP का पहला टॉपिक है विकास की अवधारणा व अधिगम से संबंध, इसके बारे में पढ़ते हैं। इसमें हम पढ़ेंगे विकास क्या होता है, वृद्धि व विकास में अंतर क्या होता है, विकास की अवधारणा क्या है, इसका अधिगम से संबंध कैसे है, इस टॉपिक से किस तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि इस टॉपिक से आने वाले सारे क्वेश्चन को आप इजीली सॉल्व कर सकें। तो चलिए हम पढ़ते हैं विकास की अवधारणा। विकास होता है क्या है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जैसे हमारे जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में कभी ना कभी परिवर्तन होता रहता है, कुछ ना कुछ वृद्धि होती रहती है, कुछ ना कुछ विकास होता है। यही तो होता रहता है ना जीवन पर्यंत। कभी हम कहते हैं इस क्षेत्र में विकास हो रहा है, कभी उस क्षेत्र में, तो यही सब क्या हमारा डेवलपमेंट। तो इसमें एक दो टर्म आते हैं, वृद्धि और विकास। तो कई बार इन रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वृद्धि क्या होती है, विकास क्या होती है। तो वृद्धि आपकी क्या होती है, एक निश्चित समय तक होती है। जैसे आपके फ्रैंकर एक राइटर, उन्होंने कहा था कि कोशिकीय वृद्धि होती है। उन्होंने कहा जो हमारी शारीरिक संरचना में इन सब में जो वृद्धि होती है वो क्या होती है, वृद्धि होती है। और आपकी वृद्धि होती कैसी है, तो वृद्धि मात्रात्मक होती है और एक निश्चित समय तक होती है, क्योंकि आप वृद्धि का मापन कर सकते हैं ना कि हमारे शरीर की लंबाई में कितनी वृद्धि हुई, हमारी चौड़ाई में कितनी वृद्धि हुई, वेट में कितना वृद्धि हुई, ये सब मापन कर सकते हैं ना। तो उन्होंने कहा कि वृद्धि जो होती है वो मात्रात्मक होती है और एक निश्चित समय तक होती है। जैसे हमारी हाइट, हमारी हाइट क्या होती है, एक निश्चित समय तक ही तो वृद्धि कर रही होती है। और विकास कैसा होता है, विकास आपका मात्रात्मक व गुणात्मक होता है और विकास सतत रूप से जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। जैसे आपकी वृद्धि कैसी होती है, मात्रात्मक होती है और एक निश्चित समय तक होती है। और जबकि विकास आपका कैसे होता है, तो मात्रात्मक व गुणात्मक और जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। तो इन दोनों पॉइंटों को आपको याद रखना है। अब चलिए हम पढ़ लेते हैं विकास के पक्ष कौन कौन से हैं।
तो विकास के जितने भी पक्ष होते हैं वो सब क्या होते हैं, आपस में अंतर संबंधित होते हैं। जैसे शारीरिक पक्ष, मानसिक विकास, भाषाई विकास, सामाजिक विकास, संवेगात्मक विकास, गत्यात्मक विकास, ये सारे पक्ष जो है क्या होते हैं, आपस में अंतर संबंधित होते हैं। अब आपस में अंतर संबंधित कैसे होते हैं? जैसे आप मान लीजिए कि एक बच्चा हुआ, अब उस छोटे से बच्चे का क्या हुआ, शारीरिक विकास उचित रूप से नहीं हुआ। अब अगर उसका शारीरिक विकास उचित रूप से नहीं होता है तो हो सकता है उसका मानसिक विकास नहीं हुआ होगा। अगर मानसिक विकास उचित रूप से नहीं हुआ, या मान लीजिए मानसिक विकास तो उचित रूप से हुआ लेकिन उस बच्चे का शारीरिक विकास अच्छा नहीं हुआ, मतलब बच्चे विकलांग हो गया, दिव्यांग बालक हो गया, कुछ शरीर में क्षति हो गई, तो क्या करेगा, जब बच्चा क्लास में जाएगा तो हो सकता है वो अपने आप को हीन भावना से ग्रसित माने, उसके अंदर हीन भावना आ जाएगी, जिसके कारण कई बार क्या होगा, उससे लगेगा मैं कुछ अधूरा हूँ, इन सब बच्चों से अलग हूँ, तो धीरे धीरे उसमें अलग अलग की भावना आ जाएगी, जिससे उसका मानसिक विकास अवरुद्ध होगा। अब उसका मानसिक विकास अवरुद्ध होगा तो हो सकता है वो समाज में समायोजित ना कर पाए, तो सामाजिक विकास भी अवरुद्ध होगा। तो इसीलिए कहते हैं विकास के जितने भी पक्ष होते हैं आपस में अंतर संबंधित होते हैं। विकास का जैसे पहला पक्ष क्या होता है, शारीरिक विकास। शारीरिक विकास के अंतर्गत क्या होता है, उसके जो विकास के पक्ष होते हैं कि जन्म के समय कितनी हड्डियाँ होती है, उसका शारीरिक विकास कैसे होता है, धीरे धीरे होता है शारीरिक विकास, लंबाई चौड़ाई में वृद्धि, ये सब किसमें आएगी, शारीरिक विकास में। दूसरा आपका कौन सा है, भाषाई विकास। जैसे बच्चे का भाषाई विकास प्रारंभ होता है तो सबसे कैसे बच्चा जैसे सबसे पहले क्या करता है, कुकिंग प्रारंभ करता है। कुकिंग का तात्पर्य क्या होता है आपका, बबलाना। जैसे आप सबने पढ़ा था कि पहले बच्चे क्या करता है, बबलाना प्रारंभ करता है, कुछ अक्षर का उच्चारण करना शुरू करता है। धीरे धीरे क्या होता है, जैसे माँ पापा जो चीज़ें आप सिखाते हैं धीरे धीरे इन सब का उच्चारण प्रारंभ करता है। तो ये बच्चे का क्या है, भाषाई विकास है। दूसरा मानसिक विकास, उसका जो आईक्यू होता है, धीरे धीरे बच्चे का क्या होता है, बुद्धि लब्धि, उसका आईक्यू का विकास होता है। ये किससे संबंधित है, बच्चे के मानसिक विकास से। अगला आपका क्या होता है, सामाजिक विकास। बालक का समाजीकरण क्या होता है, जिस समाजीकरण मैंने आपको समझाया था, तो समाजीकरण मुख्यतः दो प्रकार का होता है, प्राथमिक समाजीकरण या द्वितीयक समाजीकरण। प्राथमिक समाजीकरण कहाँ पे होता है, परिवार में। तो बालक का पहला सामाजिक विकास प्रारंभ कहाँ से होता है, परिवार में। फिर अपने पास पड़ोस में जाता है, विद्यालय में जाता है, वहाँ उसका सामाजिक विकास होता है। ये उसका कैसे समाज के जो नियम है, कानून है, मान्यताओं को अपनाता है, ये सब चीज़ें क्या उसका सामाजिक विकास है। अगला आपका कौन सा होता है, संवेगात्मक विकास। संवेगात्मक विकास क्या होता है या संवेगिक विकास, जब अपने संवेगों का, अपने इमोशन का, जो उसकी भावनाएं होती है उनका नियंत्रण करना सीख जाता है, तो धीरे धीरे प्रक्रिया होती है आपकी क्या, संवेग, संवेगिक विकास। जिसे आप ऐसा समझते हैं कि एक बच्चे को टॉय के शॉप में लेके जाइए, उसे कोई टॉय पसंद आ जाए आप उसे ना दिलाइए, तो देखेंगे बच्चा वहाँ पे क्या करने लगता है, रोने लगता है। अब उसी टाइम आप क्या करिए, किशोरावस्था के बच्चे को लेके जाइए, उसे अगर टॉय पसंद आ जाए आप ना दिलाइए, तो अगर क्या करेगा बच्चा, रोएगा नहीं, भले उसे नहीं मिला दिला तो उसे गुस्सा आएगा, बुरा लगेगा, लेकिन बच्चा क्या करेगा, रोएगा नहीं, क्योंकि उसने अपने संवेगों पर नियंत्रण करना सीख लिया। ये आपका क्या होता है, संवेगिक विकास होता है।
अगला क्या होता है, क्रियात्मक विकास। क्रियात्मक विकास में क्या होता है, जो क्रियाएं करता है जैसे लिखना, लिखना, चित्रकारी करना, कढ़ाई बुना, ये सब उसकी क्रियाएं, इन सब में दक्षता हासिल करना, टाइपिंग सीखना, ये उसका क्या होता है, क्रियात्मक विकास। इसी से क्या होता है, कौशल होता है जिसे गत्यात्मक कौशल भी कहते हैं। आपके CTET एग्जाम में कई बार गत्यात्मक कौशल से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और जैसे कि मैंने आपको बताया, विकास का समस्त पक्ष क्या होते हैं, आपस में अंतर संबंधित होते हैं। इस पॉइंट को याद रखना। कई बार क्या होता है, ये, ये सारे जो पॉइंट है आपको पेडागॉजी को सॉल्व करने में बहुत हेल्प करेंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि इसका नाम ही होता है CDP, child development and pedagogy. और ये पेडागॉजी क्या होती है, आपकी किसी भी सब्जेक्ट की पेडागॉजी सॉल्व करेंगे उसमें आपकी हेल्प करती है। जैसे क्या होता है, कॉन्सेप्ट तो आपके सेम होते हैं, बस वही सारी चीज़ें क्या होती है अलग अलग जगह पे थोड़ा सा कंडीशन चेंज हो जाती है। इसीलिए आपको जब तक child development नहीं आएगा अच्छे से, तब तक आप पेडागॉजी को अच्छे से समझ नहीं पाएंगे। और हम पढ़ लेते हैं गत्यात्मक कौशल आपके दो प्रकार के होते हैं। पहला क्या होता है, स्थूल गतिक कौशल, दूसरा सूक्ष्म गतिक कौशल। कई बार इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। स्थूल गतिक कौशल क्या होता है, जिससे आप लिखना, साइकिल चलाना, जो मतलब मोटे मोटे काम होते हैं, आप ऐसे सरल शब्दों में समझ सकते हैं, जो आपकी शारीरिक क्रियाएं हो रही हो जिसमें मोटे मोटे काम कर रहे हो, जिसमें बहुत ज़्यादा सूक्ष्म काम ना करना पड़ रहा हो, वो आपकी क्या होता है, स्थूल गतिक कौशल। सूक्ष्म गतिक कौशल क्या होता है, जैसे आप पेंटिंग बनाते हैं, पेंटिंग बनाना या कोई वैसी चीज़ की कढ़ाई करना, ये कैसे आपका सूक्ष्म गतिक कौशल है। अब अगला पढ़ लेते हैं वृद्धि व विकास को प्रभावित करने वाले कारक। जैसे वृद्धि व विकास आपने पढ़ा तो इसके विकास को प्रभावित करने वाले कुछ कारक होते हैं। तो कई बार क्या होता है आपके एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो पढ़ लेते हैं ऐसे कौन कौन से कारक हैं जो वृद्धि व विकास को प्रभावित करते हैं। तो पहला आपका कौन सा, पोषण। पोषण, अगर बच्चे का उचित पालन पोषण नहीं होगा, उचित पोषक पदार्थ नहीं मिलेंगे, उचित खाद्य सामग्री नहीं मिलेगी, तो उसका विकास शारीरिक रूप से अच्छा नहीं हो पाएगा। जब शारीरिक रूप से नहीं अच्छा होगा तो मानसिक में, सामाजिक में भी इफेक्ट डालेगा, क्योंकि आपको पता है विकास के समस्त पक्ष आपस में क्या होते हैं, अंतर संबंधित होते हैं। और दूसरा क्या, वंशानुक्रम। उस बच्चे का परिवार का परिवेश कैसा है, उसका वंशानुक्रम कैसा है, उसको कैसा माहौल मिला है, या वंशानुक्रम से क्या होता है, जो माता पिता से उसको जो गुणसूत्रों में लक्षण मिले, ये क्या होता है उसका वंशानुक्रम। वंशानुक्रम क्या करता है, वृद्धि व विकास को प्रभावित करता है। जैसे आप सबको पता है बहुत सारे ऐसे रोग होते हैं जो क्या होते हैं, वंशानुक्रम रोग होते हैं, अनुवांशिक रोग होते हैं, जो क्या होता है माता पिता से संतान को प्राप्त होते हैं। तो ये भी क्या करते हैं, विकास को प्रभावित करते हैं। दूसरा क्या, वातावरण। बच्चे जिस परिवेश में रह रहा है उसका जैसा वातावरण होगा, इसका भी बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है। जैसे आपको पता है अनुवांशिकता व वातावरण दोनों बच्चे के विकास में महत्वपूर्ण योगदान, किसी एक को ज़्यादा नहीं कह सकते, किसी एक को कम नहीं कह सकते, दोनों आपस में बच्चे के विकास में पूरक की भूमिका निभाते हैं।
तीसरा कारक क्या, लिंग। जैसे हमारा बहुत सारे कारक क्या होता है, लिंग। कुछ हमारे जैविकी कारण होते हैं लिंग के कारण। जैसे क्या होता है, इस लड़कियों में कुछ अलग हार्मोन का स्रावण होता है और लड़कों में क्या होता है, कुछ अलग हार्मोन का स्रावण होता है। ये सारे कारक क्या होते हैं, आपके लिंग के आधार पर होते हैं। इसके अलावा लिंग के आधार पर कुछ सामाजिक कारक भी होते हैं, जैसे हमारे समाज के द्वारा लिंग के आधार पर बना दिए जाते हैं। जैसे खाना लड़कियां बनाएंगी, बाहर का काम लड़के करेंगे, ये आपसे कोई जैविक कारण नहीं होता, लेकिन फिर भी क्या होता है, समाज के द्वारा निर्धारित कर दिए जाते हैं लिंग के आधार पर। यही सब एक आप आगे टॉपिक पढ़ेंगे, जेंडर रूढ़ता, जो लैंगिक रूढ़ता के बारे में एक चैप्टर, उसके बारे में आगे पढ़ेंगे। और अगला क्या होता है, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ। जिससे क्या होता है, पुरुषों की कुछ अल-, अलग अंतःस्रावी ग्रंथियाँ होती है जिसके कारण अलग हार्मोन का स्राव होता है, महिलाओं में कुछ अलग हार्मोन का स्राव होता है। ये भी आपके वृद्धि व विकास को क्या करता है, प्रभावित करता है। अब चलिए अगला हम टॉपिक पढ़ लेते हैं, विकास की अवस्थाएं। जिससे आपको पता है विकास की मुख्यतः कौन-कौन सी अवस्थाएं होती हैं, गर्भावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था। तो कई बार क्या होता है, इनके उपनाम से रिलेटेड क्वेश्चन में आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, या इनमें कौन-कौन सी विशेषता है। तो इन सबको डिटेल में मैंने इसको थ्योरी वाले वीडियो में पढ़ा है, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपसे डिस्कस करेंगे। बाकी अगर आपको डिटेल से पढ़ना है तो आप इसके थ्योरी वाला वीडियो देख लीजिए। पहले क्या होती है, गर्भावस्था। गर्भावस्था कब से कब तक होती है, तो लगभग 9 माह तक या 270 दिन कई बार ऑप्शन में दे सकता है। अगर वैसे इस तरह से क्वेश्चन पूछता नहीं, अगर पूछता है तो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। शैशवावस्था जन्म से 2 वर्ष तक लगभग, बाल्यावस्था 2 से 11 वर्ष तक, किशोरावस्था 11 से 17 वर्ष तक। अब चलिए हम शैशवावस्था के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। बाकी इसके पहले की वीडियो मैंने आपको डिटेल से समझाया था। शैशवावस्था कब से कब तक होती है, तो जन्म से 2 वर्ष तक। जैसे ही बच्चा जन्म लेता है, जन्म के बाद से 2 वर्ष तक की जो अवस्था होती है वो उसकी कौन सी अवस्था होती है, शैशवावस्था। शैशवावस्था को भावी जीवन की आधारशिला व अतार्किक चिंतन की अवस्था भी कहते हैं, क्योंकि शैशवावस्था में बच्चा जो चिंतन करता है कोई लॉजिकली चिंतन नहीं करता, अतार्किक चिंतन करता रहता है। और इसमें शैशवावस्था में आपका शारीरिक व मानसिक विकास तीव्रता से होता है और परनिर्भरता व स्वप्रेम की भावना पाई जाती है। परनिर्भरता क्यों होती है, जब बच्चा छोटा होता है तो हर काम के लिए अपनी माँ पर डिपेंड रहता है ना, या फैमिली के दूसरे मेंबर पर, तो उसमें क्या होता है, परनिर्भरता होती है, वह स्वप्रेम की भावना पाई जाती है। तो कई बार आपसे पूछ सकते हैं इसी स्वप्रेम को फ्रायड ने क्या बोला था, नर्सिज्म बोला था। कई बार ऐसे पूछ सकते हैं कि स्वप्रेम को क्या बोला गया था, तो नर्सिज्म बोला गया था। इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, स्वप्रेम की भावना कैसी होती है कि बच्चा चाहता है कि जैसे उसकी माँ होती है उसको ज़्यादा देर तक लिए रहे, उसका अट्रैक्शन उसकी तरफ रहे, सारी क्रियाएं जो उसके लिए की जाए, ये सब क्या होता है, बच्चों में स्वप्रेम की भावना होती है। और नैतिकता का अभाव होता है। आपने अपने घर में शैशवावस्था के छोटे बच्चे को देखा होगा, उसका कोई भैया या दीदी या छोटा भाई बहन अगर उससे टॉय ले लेता है, अगर उससे टॉय ले लेगा तो तुरंत रोने लगता है या उससे छीनने लगता है, क्योंकि उसमें नैतिकता की भावना नहीं होती कि कोई बात नहीं, मेरे ही कजिन्स है, मेरे ही भैया बहन है, खेल लें, क्योंकि शैशवावस्था में उसमें क्या होती है, नैतिकता का अभाव पाया जाता है। अगले अवस्था के बारे में पढ़ लेते हैं, बाल्यावस्था। बाल्यावस्था दो से ग्यारह वर्ष तक की होती है और शैशवावस्था की अपेक्षा बाल्यावस्था में शारीरिक विकास आपका मंद हो जाता है। जैसे आपको पता है कि शैशवावस्था में बच्चे का शारीरिक और मानसिक विकास क्या होता है, तीव्र गति से होता है, जबकि बाल्यावस्था में आते आते उसका क्या होता है, शैशवावस्था की अपेक्षा मंद होता है। ऐसा नहीं कि विकास रुक जाता है, बल्कि शैशवावस्था की अपेक्षा मंद हो जाता है। और जिज्ञासा में क्या होता है, क्यों कैसे के प्रश्न पूछता है। अब बच्चे में क्या होता है, जिज्ञासा होती है, कोई चीज़ देखेगा तो पहले पूछेगा क्या है, क्यों है, कैसे है, ऐसा प्रश्न पूछता है। कोई भी नई चीज़ देखेगा तो पूछेगा ऐसा क्यों हो रहा है, फैन क्यों चल रहा है, फ्रिज ठंडा कैसे कर रही, एसी कैसे चल रही है, ये सारे प्रश्न पूछता रहता है। अब इसमें क्या होता है, समलिंगी के प्रति आकर्षण की भावना होती है। इस पॉइंट को याद रखना। समलिंगी का तात्पर्य क्या है, लड़कियां अपने लड़कियों के ग्रुप में रहना पसंद करते हैं, बॉयज अपने बॉयज ग्रुप में रहना पसंद करते हैं। उसमें क्या होता है, इस टाइम में आप देखेंगे बच्चे लड़कियां अपना एक ग्रुप बनाए रहते हैं, लड़के अपना ग्रुप बन, ग्रुप बनाए रहते हैं। समलिंगी के प्रति आकर्षण की भावना होती है। आत्मनिर्भरता की भावना, क्योंकि अब इस अवस्था में बच्चे क्या करता है, अपने छोटे मोटे काम खुद करना सीख जाता है, अपनी ड्रेस पहनना या और छोटे छोटे काम। इसमें इससे क्या होता है, बच्चों में आत्मनिर्भरता की भावना आती है। अब चलिए अगली अवस्था के बारे में पढ़ लेते हैं, किशोरावस्था। किशोरावस्था ग्यारह से सत्रह वर्ष तक, इसे तनाव, तूफान व संघर्ष की अवस्था भी कहा जाता है। अगर कभी पूछते हैं कि किशोरावस्था को तनाव, तूफान व संघर्ष की अवस्था किसने कहा था, तो स्टेनले हॉल ने कहा था। स्टेनले हॉल ने किशोरावस्था को संघर्ष, तनाव व तूफान की अवस्था का, क्योंकि इसमें क्या होता है, किशोर किशोरियां संघर्ष करते रहते हैं। पहली बात तो क्या होता है, उन्हें इस टाइम पे कैरियर की भी टेंशन होने लगती है, तनाव में भी रहते हैं, संघर्ष भी करते रहते हैं और क्या होता है, तूफान भी रहता है, बहुत बड़ी एनर्जी होती है। कभी उन्हें लगेगा मैं पुलिस बन जाऊं, कभी डॉक्टर बन जाऊं, कभी आईएएस, कभी साइंटिस्ट, मतलब अलग अलग चीज़ों के बारे में सोचते रहते हैं। दिवा स्वप्न देखते रहते हैं, कभी ये लगेगा मैं बन जाऊंगा, ऐसे गाड़ी लूंगा, ये करूंगा। ये सारी चीज़ें कब होती है, किशोरावस्था में होती हैं। स्थिरता व समायोजन का अभाव होता है, उनमें क्या होता है, स्थिरता नहीं होती किसी भी चीज़ की, उनके इंटरेस्ट जो होते हैं बदलते रहते हैं। कभी किसी एक्टर को पसंद आ गया, कभी किसी क्रिकेटर उन्हें पसंद आने लगता है, कभी किसी दूसरे को रोल मॉडल बनाने लगते हैं। ये सब क्या होता है, और समायोजन का अभाव होता है, वो क्या करते हैं, एडजस्ट नहीं कर पाते। थोड़ी सी उनके अकॉर्डिंग अगर सिचुएशन नहीं होती तो गुस्सा आने लगता है, वो परेशान होने लगते हैं, क्योंकि उनमें क्या होता है, समायोजन का अभाव होता है। विषम लिंगी के प्रति आकर्षण, अब इस पॉइंट को याद रखना है, किशोरावस्था में आते आते बच्चों में क्या होता है, विषम लिंगी के प्रति आकर्षण होता है। लड़कियां क्या होती है, बॉयज की तरफ अट्रैक्ट होने लगती है और बॉयज क्या होते हैं, गर्ल्स की तरफ अट्रैक्ट होने लगते हैं। तो किशोरावस्था में आते आते विषम लिंगी के प्रति आकर्षण की भावना आ जाती है। जबकि आपने पढ़ा था बाल्यावस्था में क्या था, समलिंगी के प्रति आकर्षण था।
अब अगला पढ़ लेते हैं अधिगम क्या होता है। जैसे आपके टॉपिक का क्या नाम है, विकास की अवधारणा व अधिगम से संबंध। तो आपको पता है अधिगम का अगर हम सरल शब्दों में तात्पर्य शब्द है तो अधिगम का सरल शब्दों में तात्पर्य क्या होता है, सीखना। कोई भी चीज़ सीखते हैं तो क्या होता है, अधिगम ही तो होता है। अब अधिगम की अगर एक शॉर्ट में परिभाषा समझने की कोशिश करें तो क्या है, अभ्यास या अनुभव द्वारा व्यवहार में आया स्थायी परिवर्तन ही अधिगम है। उन्होंने कहा अभ्यास अनुभव द्वारा हमारे जो व्यवहार में स्थायी परिवर्तन है वही अधिगम है। ऐसा नहीं कि जैसे हमने मान लीजिए किसी ने कोई ड्रग्स ले लिया, कोई मेडिसिन ले ली, उसका कुछ इफेक्ट हो गया तो उसमें जो व्यवहार में परिवर्तन आ गया। जैसे आपने देखा होगा कई बार क्या होता है, कुछ लोग अल्कोहल वगैरह का सेवन करके उनके व्यवहार में परिवर्तन आ जाता है। तो कोई अधिगम नहीं है, अधिगम तब जब अभ्यास या अनुभव के द्वारा आपके व्यवहार में परिवर्तन आता है, ये क्या है, अधिगम है। कई बार क्या होता है कि इंसान बीमार होता है तो उसके व्यवहार में परिवर्तन आ जाए, वो अधिगम नहीं है। और अधिगम होता क्या, सीखना। और जब आप जीवन पर्यंत कुछ ना कुछ सीखते ही तो रहते हैं, ऐसा तो नहीं बच्चा जब से जन्म ले लेता है तब से लगातार कुछ ना कुछ सीखता ही रहता है और कुछ ना कुछ सीखना ही विकास है। तो ये दोनों बच्चे क्या आपस में संबंधित है, विकास व अधिगम आपस में अंतर संबंधित है। और अधिगम क्या जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। जैसे कि आप सबको पता है कि अधिगम कब से कब तक होता है। अधिगम व विकास को कह सकते हैं कि व्यक्ति गर्भ से लेकर कब्र तक होता रहता है। जैसे ही बच्चा गर्भ से आ जाता है उसका विकास प्रारंभ होता है और कब तक होता रहता है, जब तक उसकी मृत्यु नहीं होती, कब्र में नहीं पहुंचा। इसीलिए कहा जा सकता है कि अधिगम व विकास दोनों एक दूसरे के पूरक है या अंतर संबंधित है, क्योंकि जब तक कोई ना कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, यही सीखना ही आपका विकास होता है। और लगातार जो हम सीखना है और सीखना आपका क्या कहलाता है, अधिगम। तो इस तरह से आपका CTET एग्जाम का जो CDP का पहला टॉपिक था, विकास की अवधारणा व अधिगम से संबंध, इसको मैंने आपको शॉर्ट में समझाया, क्योंकि आपको पता है कि शॉर्ट में आपको CTET एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कॉन्सेप्ट बेस होते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन से जब आपको कॉन्सेप्ट बन जाएगा तो किसी भी तरह से क्वेश्चन आएगा आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे चैनल पर CTET एग्जाम के लिए CDP की क्लासेस चल रही हैं, हिंदी पेडागोजी की क्लासेस कंप्लीट हो चुकी है, मैथ पेडागोजी की क्लासेस कंप्लीट हो चुकी है, CTET एग्जाम के लिए EVS की क्लासेस कंप्लीट हो चुकी है, EVS पेडागोजी की व EVS थ्योरी दोनों क्लासेस कंप्लीट हो चुकी है। CTET एग्जाम के लिए जूनियर लेवल साइंस की क्लासेस चल रही हैं, जूनियर लेवल SST की क्लासेस चल रही है। आप इन सारी क्लासेस को देखते रहिए और नोट्स बनाते रहिए। और अगर आपको PDF फॉर्म में नोट्स चाहिए तो हमारा Telegram channel let's start study को सर्च करके ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको PDF फॉर्म में नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं। और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दूसरे फ्रेंड के साथ भी शेयर करें। Okay friend, thank you for the watching my video.